नमस्कार, Drishti PCS चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग राजस्थान लोक सेवा आयोग के कॉन्टेक्स्ट में जो भी हालिया घटनाक्रम रहे हैं और उनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण सवाल बन सकते हैं उसके साथ उपस्थित हुए हैं और साथ ही उससे जो जुड़ी हुई व्याख्याएं हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं पहला सवाल, प्रथम nayab hunar haat का आयोजन कहाँ किया जाएगा? किस चीज़ के बारे में बात हो रही है? तो nayab hunar haat के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है। ऑप्शंस की बात करें तो जयपुर, जोधपुर, कोटा और अजमेर। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, जयपुर में nayab hunar haat का आयोजन किया जाएगा। यहाँ मैं आपको बता दूं कि इसका मकसद क्या है। इसका मकसद है कि जो भी शिल्पकार हैं, बुनकर हैं, उनको प्रोत्साहित करना, उनके व्यवसाय को प्रोत्साहित करने के लिहाज से इस तरीके से इस कार्यक्रम का, इसका आयोजन किया जा रहा है। नाम दिया गया है nayab hunar haat, है ना। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। और चूंकि ये प्रदेश में प्रथम बार इस तरीके से आयोजन किया जा रहा है, इसलिए भी यह जो सवाल है अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाता है। आइए अब बात करते हैं दूसरे सवाल की और देखते हैं क्या सवाल बनता है। ramgarh vishdhari वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। ऑप्शन है जैसलमेर, बीकानेर, चूरू और बूंदी। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, बूंदी में यह अभ्यारण्य स्थित है। यह अभ्यारण्य इसलिए आजकल चर्चा में है क्योंकि यह यहाँ पर जो है टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है और इस लिहाज से जो है इसे न्यूज़ में आने का मौका मिला है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि केवल रामगढ़ ramgarh vishdhari जो वन्यजीव अभ्यारण्य है यह अब जो है टाइगर रिजर्व के तौर पर ट्रीट किया जाएगा। पहले यह केवल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था, वन्यजीव अभ्यारण्य था, अब इसे टाइगर रिजर्व के तौर पर ट्रीट किया जाएगा राजस्थान के अंतर्गत। और मैं आपको ये भी बता दूं कि राजस्थान में इसके अलावा जो अन्य टाइगर रिजर्व्स हैं वो कौन-कौन से हैं, तो उनके नाम है सरिस्का, इसके अलावा है रणथंभौर और तीसरा है मुकुंदरा हिल्स। हाँ, अगला सवाल देखते हैं। प्रदेश में 12 मार्च को राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा, इसका उद्देश्य क्या है, इसका मकसद क्या है? ऑप्शंस हैं पारिवारिक मामलों का निवारण करना, बैंकों के बकाया धन वसूली के मामलों का निस्तारण, ऑप्शन सी क्रिमिनल मामलों की जल्दी सुनवाई करना, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी बैंकों के बकाया धन वसूली के मामलों का निस्तारण करना इसका मकसद रखा गया है। राष्ट्रीय लोक अदालत के माध्यम से ये जो कार्रवाई है ये की जाएगी। 12 मार्च को इसका आयोजन किया जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रीय लोक अदालत के माध्यम से ही कुछ और भी चीज़ें आपको जाननी चाहिए। आर्टिकल 39 ए जो है, अनुच्छेद उनतालीस ए, इसकी चर्चा हमारे संविधान के डीपीएसपी में है, है ना। डीपीएसपी मतलब राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में इसकी चर्चा की गई है और इसी के माध्यम से ये व्यवस्था की गई है कि निःशुल्क विधिक सहायता देने का कार्य राज्य करेगा, है ना। और इसी के माध्यम से जो है लीगल सर्विसेज अथॉरिटी का गठन किया गया है भारत में। नालसा का नाम नाम आपने सुना होगा, या फिर राज्य के स्तर पर यह व्यवस्था की गई है कि प्रत्येक राज्य में इस तरीके से राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण होंगे। तो यहाँ जो ये आयोजन करवाया जा रहा है, ये आयोजन राजस्थान विधिक सेवा प्राधिकरण के माध्यम से ये आयोजन करवाया जा रहा है, है ना। राजस्थान राज्य का जो विधि सेवा प्राधिकरण है वह इस का आयोजन कर रहा है और इसका जो मकसद है ये मैंने आपको ऑप्शन बी में बता ही दिया। तो ये सब कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां आपको होनी चाहिए। इसके अलावा, है ना, आर्टिकल 39 ए में डीपीएसपी में इसकी चर्चा हमें देखने को मिलती है। आगे हम बात करते हैं, आगे और क्या सवाल बन रहा है। आगे सवाल है, प्रदेश में constitution club of rajasthan का निर्माण कहाँ किया जाएगा? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। ऑप्शन ए है जयपुर, बी नागौर, करौली या फिर अलवर। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए जयपुर में constitution club of rajasthan का निर्माण किया जाएगा। इसके माध्यम से इसके माध्यम से जो भी संवैधानिक प्रावधान है, जो भी संविधान के उद्देश्य हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, उसके बारे में यहाँ पर चर्चा की जा, की जा सकेगी और शोध वगैरह जो भी है वो इसके माध्यम से किए जाने की योजना बनाई जा रही है। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। अगला सवाल देखते हैं, राजस्थान का राजकीय पक्षी कौन है? ऑप्शन है सारस क्रेन, गोडावण, खरमोर या फिर पैपा। दरअसल गोडावण जो है राजकीय पक्षी है राजस्थान का और गोडावण के संरक्षण को लेकर करके हाल ही में भारतीय संसद में चर्चा की गई थी, इस लिहाज से यह जो है खबरों में आ गया। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। आगे बात करते हैं, आगे क्या सवाल है। प्रदेश में चल रही मुखबिर योजना का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन है अवैध शिकार को रोकना, भ्रूण लिंग परीक्षण को रोकना, ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकना या फिर इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, भ्रूण लिंग परीक्षण को रोकने के कॉन्टेक्स्ट में यह जो योजना है मुखबिर योजना चलाई जा रही है। जो भी व्यक्ति इस तरीके से जानकारी देगा कि भाई अमुक व्यक्ति या फिर अमुक हॉस्पिटल में इस तरीके से गतिविधियां चल रही हैं, उसे तीन लाख रुपए का पुरस्कार राशि देने की भी बात इस योजना में कही गई है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही उत्तर हो जाता है। नाम ध्यान रखिएगा, मुखबिर योजना है ना, यहाँ पर संदर्भ भी आपको ध्यान में रखना है, किस योजना के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है। कई बार सवाल उल्टे तरीके से भी पूछ लिया जाता है, है ना। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला सवाल देखते हैं, श्री रामदेव पशु मेला 2022 कहाँ आयोजित किया गया है? ऑप्शन से पाली, जोधपुर, नागौर या फिर अजमेर। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, राजस्थान के नागौर में रामदेव पशु मेला का आयोजन किया गया है। और मैं आपको और भी बता दूं, जो भी अन्य महत्वपूर्ण मेले हैं, जैसे अजमेर में यदि आपने सुना होगा तो अजमेर में अजमेर शरीफ का नाम आपने सुना होगा, बहुत ही चर्चित है। पुष्कर में जो है अजमेर के आसपास में ही वहाँ पर पुष्कर मेले का आयोजन किया जाता है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा पशु मेला या फिर कह सकते हैं कि ऊंट मेला के तौर पर उसे ख्याति प्राप्त है। तो उस लिहाज से भी आपको जानना चाहिए। इसके अलावा मैं ये भी बता दूं कि करणी माता मेला ये बीकानेर में आयोजित किया जाता है, है ना। और इसके अलावा एक और बहुत ही महत्वपूर्ण मेला है, वो है कैला देवी का मेला, कैला देवी मेला, ये सवाई माधोपुर में आयोजित किया जाता है। सवाई माधोपुर। कई बार प्रश्नों में इस तरीके से मेलों के बारे में भी या तो एक के सेंटेंस में ही प्रश्न बना दिया जाता है या फिर मैचिंग करने के माध्यम से भी प्रश्न बन जाता है। तो आपको इस तरीके से कुछ मेले जानकारी में होने चाहिए। स्टेट पीसीएस में खास तौर पर इस तरीके से सवाल बनते रहते हैं। तो बहरहाल ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या है? राज्य सरकार द्वारा कितने आंगनबाड़ी केंद्रों को Nand Ghar के रूप में विकसित किया जाएगा? ऑप्शन है दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार या फिर पच्चीस हजार। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, पच्चीस हजार आंगनबाड़ी केंद्रों को Nand Ghar के तौर पर विकसित किया जाएगा। इसका मकसद क्या है? Nand Ghar के माध्यम से जो भी बच्चे हैं उनको अच्छी शिक्षा देना, अच्छा पोषण देना, उनकी अच्छी तरीके से पालन पोषण करना, देखभाल करना, इसका मकसद रखा गया है। और नाम क्या दिया गया है? Nand Ghar. किसे इस तौर पर विकसित किया जाएगा? तो आंगनबाड़ी केंद्रों को इसके माध्यम से विकसित करने की योजना बनाई जा रही है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला सवाल देखते हैं। rajasthan yuva pakhwada के अंतर्गत होने वाली प्रतियोगिताओं से किस व्यक्ति के बारे में गहन अध्ययन करने का सुअवसर मिलेगा? ऑप्शन है महात्मा गांधी, डॉक्टर अबुल कलाम आजाद, यहाँ पर गलती से अब्दुल लिखा गया है, अबुल, डॉक्टर अबुल कलाम आजाद, शंकराचार्य या फिर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के बारे में गहन अध्ययन करने का सुअवसर मिलेगा, अपॉर्चुनिटी मिलेगी किसके माध्यम से? rajasthan yuva pakhwada के माध्यम से। इसका उद्देश्य है कि महात्मा गांधी ने अपने जीवन में जो भी दर्शन स्थापित किए और उन्होंने जिन सिद्धांतों का पालन किया उसके माध्यम से जो आज के नवयुवक हैं, नवयुवतियां हैं, उन्हें इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए और वे भी अपने जीवन में इन दर्शनों को, इन सिद्धांतों को उतारने की कोशिश करें ताकि वे भी अपना जीवन सफल बना सकें। तो ये जो ऑब्जेक्टिव है ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है और उस लिहाज से ऑप्शन ए जो है महात्मा गांधी यहाँ पर सही उत्तर है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या है? देश में सौर ऊर्जा परियोजनाओं की स्थापित क्षमता यानी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। कर्नाटक, राजस्थान, गुजरात या फिर महाराष्ट्र। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी राजस्थान को जो है इसमें पहली रैंक मिली है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। अगला सवाल देखते हैं। हाल ही में प्रदेश में saghan mission indradhanush 4.0 टीकाकरण अभियान का शुभारंभ किया गया है। इसमें कितने उम्र के बच्चों का टीकाकरण होगा? ऑप्शन है शून्य से दो वर्ष, एक से तीन वर्ष, दो से चार वर्ष या फिर एक से पांच वर्ष। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए शून्य से दो वर्ष तक के बच्चों को इसमें शामिल किया गया है। इसका नाम क्या है? इंद्रधनुष 4.0 है ना, यानी कि इससे पहले भी इसके तीन संस्करण आ चुके हैं और ये इस अभियान का, इस टीकाकरण अभियान का चौथा संस्करण है, इसलिए इसे नाम दिया गया है इंद्रधनुष 4.0। और इस टीकाकरण के माध्यम से लगभग नौ बीमारियों के अगेंस्ट में टीकाकरण अभियान आयोजित किया जाएगा, है ना, नौ बीमारियों के विरुद्ध, जैसे कि बीसीजी, पोलियो, हेपेटाइटिस बी, है ना, इस तरीके से जो भी महत्वपूर्ण बीमारियां हैं जो कि बच्चों में आमतौर पर होने की संभावना रहती है, उसके अगेंस्ट में वैक्सीनेशन अभियान ये चलाया जाएगा और इसमें शून्य से दो वर्ष तक के बच्चों को शामिल किए जाने की बात की गई है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला सवाल देखते हैं, मरु महोत्सव प्रदेश के किस जिले में आयोजित किया जाता है? ऑप्शन हैं बीकानेर, श्री गंगानगर, बाड़मेर या फिर जैसलमेर। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी जैसलमेर में मरु महोत्सव जो है आयोजित किया जाता है और इस लिहाज से यह अपने आप में महत्वपूर्ण है। यहाँ पर मैंने आपको एक और मेले के बारे में बताया था जो कि है रामदेव पशु मेला, जो कहाँ पर आयोजित किया जाता है? नागौर में। वहाँ पर मैंने और भी कुछ मेले के बारे में बताया और उसी तरीके से यह एक फेस्टिवल है जो कि जैसलमेर में आयोजित किया जाता है। ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। तो आज की चर्चा हम यहीं तक सीमित रखते हैं। अगले सेशन में राजस्थान से संबंधित जो भी अन्य महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स से जुड़े हुए सवाल रहेंगे उसके साथ फिर से उपस्थित होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। नमस्कार।